हेलो दोस्तों, आज के इस video में आपको बताने वाला हूं bank me paise jama करने वाले form को कैसे भरा जाता है। आज के इस video में आपको स्टेप बाय स्टेप बहुत ही सरल तरीके से बताऊंगा। ये form बहुत सारे लोगों को भरना आता है, लेकिन फिर भी बहुत सारे गलतियां कर देते हैं form को भरते समय। तो दोस्तों, आज के इस video में आपको स्टेप बाय स्टेप बिल्कुल आसान तरीका से बताऊंगा कि deposit slip को कैसे भरते हैं। दोस्तों, आप एक किसी भी bank का deposit slip भरना सीख जाएंगे तो आप किसी भी bank का form भर सकते हैं, deposit form को आप भर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये है central bank of india का deposit slip. इसको कैसे भरना है आज के इस video में आपको पूरी तरह से अच्छे से समझा करके बताऊंगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर दो दो इसमें पर्ची होता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये है कंज्यूमर को देने के लिए ये स्लिप होता है और ये दूसरा जो है ये bank अपने पास रख लेता है। तो दोस्तों, इसको दोनों को कैसे भरना है इस video में आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊँगा। तो इसको सबसे पहले आपको भरने के लिए क्या करना है, आपके पास ये स्लिप होना चाहिए। तो ये स्लिप आपको bank के द्वारा मिल जाएगा और इसको भरने के लिए आपको सबसे पहले यहाँ पर आपको अपना शाखा का नाम लिखना है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैंने अपना शाखा यहाँ पर डाल दिया है। उसके बाद यहाँ पर आपको दिनांक का ऑप्शन मिलेगा सेकंड नंबर में, तो आपको यहाँ पर अपना दिनांक डाल देना है। यहाँ पर डेट उस दिन का डालना है जिस दिन आप पैसा जमा करने वाले हैं bank में। उसके बाद आपको यहाँ पर खाता संख्या आपको डालना है, आपका जो भी अकाउंट नंबर है आपको इस बॉक्स में अपना अकाउंट नंबर डाल देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर पूरा नाम यहाँ पर डालना है, जो भी आपके पासबुक पर नाम प्रिंटेड है आपको यहाँ पर अपना नाम डाल देना है। उसके बाद नेक्स्ट में यहाँ पर आपको अपना रुपया, देखिए यहाँ पर लिखा है शब्दों में, इन वर्ड्स में आपको यहाँ पर अपना पैसा लिखना है। जितना भी आप रुपया जमा करने वाले हैं bank में यहाँ पर आपको लिखना है। जैसे कि यहाँ पर मैं एक हज़ार रुपया जमा करने वाला हूँ तो यहाँ पर वन थाउजेंड यहाँ पर लिख दिया हूँ कि वन थाउजेंड रुपीज़ ओनली मैं जमा करने वाला हूँ, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद आपको नीचे में भी यहाँ पर आपको पैसा आपको डाल देना है, जितना रुपया आप जमा करने वाले हैं तो यहाँ पर आपको अंकों में यहाँ पर लिख देना है। उसके बाद आपको ये जो आपका चिन्ह है, इस चिन्ह को आपको पैसा डालते समय याद रखना है कि जब भी आप पैसा डालें, जितना भी आपको जमा करना हो तो आपको ये वाला चिन्ह आपको लगाना ज़रूरी है। ये चिन्ह आपको हर दम आपको लगाना है। उसके बाद आपको आपका ये जो पहला जो कंज्यूमर स्लिप होता है जो कि आपको मिल जाता है bank के द्वारा जब पैसा जमा करते हैं तो ये वाला कंप्लीट हो जाता है form. उसके बाद आपको ये सेकंड भरना है। तो सेकंड भरने के लिए आपको सेम प्रोसेस है। आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर आपको क्या करना है, अपना जो शाखा का नाम है यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद यहाँ पर देखिए आपको ऑप्शन मिलेगा चेक और नकदी का। आप चेक दे रहे हैं या नकदी दे रहे हैं, तो आप नगद पैसा जमा कर रहे हैं तो आप सिर्फ यहाँ पर नकदी जो लिखा हुआ है इसके ऊपर ऐसे टिक कर दीजिए।
और छोड़ दीजिए। यहाँ पर आपको कैश लिखने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप चाहे तो यहाँ पर कैश भी लिख सकते हैं, उससे कोई फ़र्क पड़ने वाला नहीं है। उसके बाद आपको यहाँ पर सेकंड में फिर से आपको यहाँ पर डेट आपको डाल देना है जिस दिन आपको पैसा जमा करना है। और यहाँ पर आप देखिए शाखा में जमा की यहाँ पर आपको अकाउंट के प्रकार पूछ रहे हैं, तो यहाँ पर अगर आप सेविंग अकाउंट है तो यहाँ पर आप सेविंग अकाउंट यहाँ पर लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं, अदरवाइज इसे आप छोड़ सकते हैं, कोई फ़र्क पड़ने वाला नहीं है। तो आपको साधारण तरीके से बता रहा हूँ, इसको आपको नहीं भरना है, इसे छोड़ दीजिएगा। और यहाँ पर कैश भी आप मत लिखिएगा, यहाँ पर सिर्फ नकदी पे टिक कर दीजिए, यहाँ पर फॉर्म फिल हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर देखिए श्री श्रीमती कुमारी लिखा हुआ है, यहाँ पर फिर से आपको अपना नाम फिल कर देना है, यहाँ पर लिख देना है जो आपके पासबुक में है। उसके बाद यहाँ पर सेकंड नंबर में आपको फिर से यहाँ पर खाता नंबर आपको अपना डाल देना है। उसके बाद यहाँ पर देखिए फ़ोन नंबर और मोबाइल नंबर का ऑप्शन है, यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर दे देना है। मोबाइल नंबर देने के बाद यहाँ पर देखिए क्या लिख रहा है, यहाँ पर लिख रहा है, यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर पैन कार्ड के बारे में जिक्र किया गया है। अगर आप पचास हज़ार रुपया या पचास हज़ार से अधिक का पैसा जमा करते हैं बैंक में, तब आपको ये पैन कार्ड का नंबर देना ज़रूरी है। अगर आप पचास हज़ार रुपया या इससे भी अधिक जमा कर रहे हैं तो उस स्थिति में आपको पैन कार्ड का नंबर देना है और पैन कार्ड का नंबर आपको इस बॉक्स में डालना है। यहाँ पर आपको पैन कार्ड का नंबर डालना है जब आप पचास हज़ार या उससे ज़्यादा पैसा जमा करेंगे तब। उसके बाद आपको यहाँ पर क्या करना है, नीचे आना है। यहाँ पर आपको फिर से देखिए कुल राशि शब्दों में इन वर्ड्स इसमें डालना है। अगर आप चाहे तो इसे इंग्लिश में भर सकते हैं, हिंदी में भी भर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए वन थाउजेंड रुपीज़ ओनली मैंने लिख दिया है, जो कि मुझे यहाँ पर जमा करना है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर जमाकर्ता का हस्ताक्षर, यहाँ पर आपको अपना सिग्नेचर कर देना है। जिस भी आदमी मतलब जो भी आदमी जिसका भी बैलेंस मतलब डाल रहा है, किसी के भी अकाउंट में आप पैसा जमा कर सकते हैं, इस पर कोई प्रतिबंध नहीं है। और जो जमा करेगा व्यक्ति वही यहाँ पर अपना सिग्नेचर करेगा, तो यहाँ पर आपको अपना सिग्नेचर कर लेना है। उसके बाद आपको मेन पॉइंट यहाँ पर आता है कि जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैं आपको थोड़ा इसे जूम करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको पैसा का विवरण डालना है, जो भी आपको बैंक में जमा करना है। जैसे कि मुझे एक हज़ार रुपया जमा करना है तो पाँच सौ रुपया का यहाँ पर मेरे पास दो नोट है। जैसे कि पाँच सौ का दो नोट है तो यहाँ पर पाँच सौ के सामने दो दो यहाँ पर मैंने लिख दिया है। उसके बाद पाँच सौ में दो से गुना करने पर एक हज़ार आएगा, तो यहाँ पर मैं एक हज़ार लिख दिया हूँ, एक हज़ार लिख देना है। उसके बाद आपको नीचे आना है और नीचे में यहाँ पर आप देखिए यहाँ पर टोटल जो लिखा हुआ है, यहाँ पर आपको टोटल अमाउंट लिख देना है जो भी आप जमा करने वाले हैं। तो यहाँ पर मैं एक हज़ार लिख दिया हूँ। उसके बाद आपको फिर से ये वाला ये वाला चिन्ह आपको देना है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ से लेकर के यहाँ तक आपको इस तरह से लकीर खींच देना है, ताकि यहाँ पर आपका जो भी मतलब यहाँ पर अमाउंट है, जो भी आप पैसा का यहाँ पर दिए हैं विवरण हो गया है। मान लीजिए कि हम दो सौ, सौ रुपया पचास का नहीं दिए हैं तो यहाँ पर कुछ नहीं है, तो आप इसमें भी चाहे तो इस तरह से लकीर आप यहाँ पर भी खींच सकते हैं। इसमें कोई मतलब इसमें कोई भी नुकसान नहीं है, आप इस तरह से खींच सकते हैं। उसके बाद आपको कुछ भी नहीं करना है, सिग्नेचर हो गया, ये सारा कुछ फॉर्म आपका फिल हो गया है। अब आपको इस फॉर्म को ले जा करके काउंटर पर जमा कर देना है और पैसा दे देना है। और पैसा देने के बाद आपका ये क्या होता है, आपका स्लिप यहाँ पर, यहाँ पर बैंक के द्वारा मुहर और सिग्नेचर होता है और यहाँ पर भी एक मुहर और सिग्नेचर होता है। उसके बाद इस पर्ची को आपको बैंक के द्वारा फाड़ करके दे दिया जाता है। उसके उसके कुछ ही देर बाद आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर एक मैसेज आता है, जिसके ज़रिए आपको पता लग जाता है कि आपका पैसा जमा हो गया है। तो आई होप कि ये video आपको पसंद आई होगी। अगर आप video पसंद आई है तो लाइक करिए, अपने दोस्तों के पास शेयर करिए और कोई भी कन्फ्यूजन हो तो comment करके पूछ सकते हैं।